वेल गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IDBI Bank के जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट के बारे में। अब देखो, अगर आपको भी एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट घर बैठे वो भी IDBI Bank के अंदर ओपन करना है तो बिल्कुल सही वीडियो पे आप पहुंच चुके हो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको IDBI Bank में आप कैसे अपना एक खाता खोल सकते हो वो कंप्लीट स्टेप्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। अब सुनो, अगर आप IDBI Bank में एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खोलते हो तो यहाँ पे आपको एटीएम कार्ड की सुविधा, चेकबुक की सुविधा, पासबुक की सुविधा, mobile banking, internet banking, even अपने अकाउंट से यूपीआई ऐप जैसे कि फोनपे, गूगल पे, पेटीएम बहुत ही आसानी से चला सकते हो। और यहाँ पे आपको केवाईसी कराने के लिए बैंक भी नहीं जाना है, वीडियो केवाईसी के माध्यम से आपका केवाईसी हो जाता है और पांच मिनट के अंदर अपने अकाउंट को आप यूज कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हो और आप IDBI Bank में अपना खाता कैसे घर बैठे पांच मिनट के अंदर खोल सकते हो, कंप्लीट जो स्टेप्स है वो दोस्तों हम सीख लेते हैं। IDBI Bank में सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको अकाउंट ओपनिंग लिंक दिया है, आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आप क्लिक करते हैं तो आपसे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन मांगी जाती है। जो भी टर्म्स एंड कंडीशन आपके स्क्रीन पे आता है सारे टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ से आप एक्सेप्ट करेंगे और एक्सेप्ट करने के बाद सबसे नीचे आपको कंटिन्यू का बटन दिखाई देगा, आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना टाइटल सेलेक्ट करना है। आप जो भी टाइटल यूज करते हो अपना टाइटल फिल करोगे। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम यहाँ पे फिल करना है और अपने खाते के साथ जो भी ईमेल आईडी को लिंक करना है और जो मोबाइल नंबर को लिंक करना है वो सारा डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है और उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन पे टिक करना है और यहाँ से दोस्तों आपको नेक्स्ट कर देना है। अब जैसे ही यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो आपके नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाता है IDBI Bank की तरफ से, तो यहाँ पे आप अपना ओटीपी फिल कर देना और उसके बाद आप वैलिडेट पे क्लिक करके ओटीपी को वेरीफाई करेंगे और उसके आगे आप यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। अब आप जैसे ही अपने मोबाइल नंबर को ओटीपी के साथ वेरीफाई कर लेते हो, यहाँ पे आपसे बताया जाता है कि आपके पास क्या क्या होना चाहिए। तो देखो, इसमें आपके पास आपका original Aadhaar card, original PAN card और यहाँ पे आपके पास एक पेपर और पेन होना चाहिए ताकि आप अपना सिग्नेचर करके बैंक में दे सको। उसके बाद यहाँ से आप कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपसे पैन डिटेल्स पूछा जाता है, तो आप जिनका भी अकाउंट ओपन कर रहे हैं उनका पैन नंबर यहाँ पे फिल करेंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करके पैन वेरीफाई कर लेंगे। आप जैसे ही अपनी पैन कार्ड को यहाँ पे वेरीफाई करते हो, आपके पैन कार्ड पे जो नेम प्रिंट होगा वो आपकी स्क्रीन के सामने आएगा। आप यहाँ से कंटिन्यू करोगे और अपनी पैन कार्ड को यहाँ पे वेरीफाई कर लोगे। अब देखो, आप जैसे ही अपनी पैन कार्ड को यहाँ पे वेरीफाई कर लेते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपका पैन कार्ड, मोबाइल नंबर, आपका ईमेल, आपका पूरा नाम आपकी स्क्रीन पे होगा। आपको डायरेक्टली यहाँ से कंटिन्यू करना है। अब जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, अब आपसे यहाँ पे आपके आधार कार्ड की नंबर पूछी जाती है, तो यहाँ पे अपनी आधार नंबर फिल करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। अब देखो, यहाँ पे आपके आधार कार्ड से जो भी आपका नंबर जुड़ा होता है उस पर आपको एक ओटीपी यहाँ पे मिल जाता है, तो आप अपनी आधार ओटीपी फिल करेंगे। अगेन आप वैलिडेट पे क्लिक करोगे और उसके बाद आप यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी फादर्स की नेम फिल करना होगा।
उसके बाद अपनी मदर्स की नेम, अगेन आपको यहाँ पे अपनी मदर्स की नेम फिल करनी है। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जाता है आपकी मैरिटियल स्टेटस कि आप सिंगल हैं या मैरिड हैं, जो भी होंगे आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करेंगे कि आपने पढ़ाई कहाँ तक कंप्लीट किया है। और अगेन आपको अपनी रिलीजन बताना है, आप किस धर्म से बिलोंग करते हैं। अगेन आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी बताना है कि आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी क्या है, जो भी होंगे आप यहाँ पे फिल करेंगे और उसके बाद आप नीचे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। दूसरे स्टेप में यहाँ पे आपकी एड्रेस आपके स्क्रीन पे आती है। आपके आधार कार्ड में जो भी आपका एड्रेस होगा वो आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा। यहाँ पे अपना एड्रेस वेरीफाई कर लेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस मिलेगा मेलिंग एड्रेस का और परमानेंट एड्रेस का। अगर दोस्तों आप इसी एड्रेस पे रहते हैं तो यहाँ पे आप मेलिंग एड्रेस सेलेक्ट करेंगे, अपना परमानेंट एड्रेस सेलेक्ट करेंगे। देखिए अगर आपका ये जो आधार एड्रेस है आप इस एड्रेस पे नहीं रहते हैं, किसी दूसरे एड्रेस पे रहते हैं, तो यहाँ से आप इसको ऑन करके एक नया एड्रेस भी दे सकते हैं और उसके बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू कर देना है। अब देखिए आप जैसे ही कंटिन्यू करेंगे अगले स्टेप में यहाँ पे आपसे इंप्लॉयमेंट डिटेल्स पूछी जाती है। तो यहाँ पे आपको अपनी ऑक्यूपेशन टाइप फिल करना है, आप क्या काम करते हैं, जो भी आप काम करते हैं वो फिल करेंगे। यहाँ पे इंप्लॉयर नेम का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे अगर आप हाउस वाइफ वगैरह फिल करेंगे तो सेम आप यहाँ पे यही इंटर कर सकते हो। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सोर्स ऑफ इनकम में बताना है कि आपका पैसा कहाँ से आता है, जो भी अगर आप सैलरी है, इन्वेस्टमेंट करते हैं, एग्रीकल्चर या बिजनेस, जो भी होगा आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। अगेन आपको यहाँ पे अपनी ग्रॉस मंथली इनकम पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आप अपने महीने का इनकम फिल करेंगे। सबसे नीचे यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि क्या अमाउंट एक्सपेक्ट करें जिस अपने बैंक से आप ट्रांजेक्शन वगैरह करेंगे, तो आप इसको जीरो ही रख सकते हो, इसमें कुछ फिल करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे आप डायरेक्टली कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपके स्क्रीन पे नॉमिनेशन का ऑप्शन आता है। अगर आप अपने IDBI Bank के में किसी को नॉमिनी ऐड करना चाहते हो तो आप यहाँ से यस करेंगे और अपने अकाउंट में आप नॉमिनी का डिटेल्स डाल के इंटर कर सकते हो। फिलहाल के लिए अपने बैंक अकाउंट में कोई नॉमिनी ऐड नहीं कर रहे हैं, हम डायरेक्टली नो पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपसे टैक्स रेसिडेंसी डिटेल्स आपसे पूछी जाती है, जिसमें आपको यहाँ पे अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, जो भी आपका स्टेट होगा वो आपको सेलेक्ट करना है और प्लेस ऑफ बर्थ में आप अपना सिटी इंटर करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। अब आपको यहाँ पे अपनी अकाउंट टाइप सेलेक्ट करना है कि आप IDBI Bank के अंदर कौन सा सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। इसमें अगर आपका एज 18 से 30 साल के बीच में है तो आप यूथ सेविंग अकाउंट खोल सकते हो, जिसमें आपको पच्चीस सौ रुपए मेंटेन करने होंगे। वही दोस्तों अगर यहाँ पे आपको जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट खोलना है तो सबसे नीचे आपको बेसिक सेविंग अकाउंट एक ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको जीरो बैलेंस के साथ आपका खाता खुल जाता है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे आपको जो भी सेविंग अकाउंट ओपन करना है आप वो सेलेक्ट करेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ से एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम zero balance saving account open कर रहे हैं, तो अब आपको यहाँ पे अपनी ब्रांच सिलेक्शन करनी है कि आप किस ब्रांच में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं। सबसे पहले यहाँ पे अपनी स्टेट इंटर करेंगे तो आपको लिस्ट में स्टेट का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ से स्टेट सेलेक्ट करेंगे। अगेन आपको यहाँ पे अपनी सिटी सेलेक्ट करनी है, आप जिस भी सिटी में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका ब्रांच नेम ऑटोमेटिकली आ जाएगा, आप इसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अगेन दोस्तों यहाँ पे आपको ब्रांच आईडी और आरपीयू और यहाँ पे आरपीयू नेम ये ऑटोमेटिकली जैसे ही आप ब्रांच सेलेक्ट करते हैं ये आ जाएगा। अब नीचे आते हो तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस पूछे जाते हैं। पहला है B C B F code, O B S T code और यहाँ पे स्टाफ कोड। ये तीनों में आपको कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। जैसे ही कंटिन्यू करते हैं दोस्तों, अब यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि आपको क्या-क्या सर्विसेज इस अकाउंट के अंदर चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपको अपनी ईमेल पे स्टेटमेंट चाहिए तो आप स्टेटमेंट ऑन ईमेल सेलेक्ट करेंगे, चेकबुक यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, इंटरनेट बैंकिंग सेलेक्ट करेंगे, मोबाइल बैंकिंग और एटीएम कार्ड वगैरह चाहिए, जो भी चाहिए आप यहाँ से टिक करेंगे। अगर आप एटीएम कार्ड सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे एटीएम कार्ड पे आपको क्या नेम प्रिंट कराना है वो भी आप यहीं पे इंटर कर सकते हो और उसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। सारा इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आप लास्ट स्टेप में पहुंच जाते हैं जहां पे अपनी अकाउंट की फुल केवाईसी करना होता है। तो यस, ये स्टार्ट my video KYC पे क्लिक करेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को यहाँ पे एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद हम डायरेक्टली कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपको दोबारा से कंटिन्यू करना है। आपका यहाँ पे रेफरेंस नंबर आपकी स्क्रीन पे आएगा, आप फिर से यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। अब आप जैसे ही यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हो, अब आपका कॉल वीडियो केवाईसी एग्जीक्यूटिव को कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे आप अपनी वीडियो केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि मैंने अकाउंट ओपनिंग का जो भी प्रोसेस था वो यहाँ पे आपको बता दिया। अब देखो जैसे ही आपका ये कॉल वीडियो केवाईसी एग्जीक्यूटिव को कनेक्ट होगा, सबसे पहले वहां पे आपसे केवाईसी डॉक्यूमेंट मांगी जाएगी, जिसमें आपसे आपकी आधार कार्ड की फोटो क्लिक होती है, आपकी पैन कार्ड की फोटो क्लिक होती है, आपसे एक सिग्नेचर लिया जाता है और यहाँ पे आपकी एक सेल्फी कैप्चर होती है। डेट सेट आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाता है। और वीडियो केवाईसी कंप्लीट होने के कुछ ही टाइम के अंदर आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, यहाँ पे कस्टमर आईडी, सब कुछ आपको एसएमएस के जरिए और ईमेल के जरिए रिसीव हो जाता है। अब आपको जैसे ही यहाँ पे अकाउंट डिटेल्स मिलते हैं आप अपनी मोबाइल बैंकिंग इंस्टेंट एक्टिवेट कर सकते हो और सात दिन के अंदर आपका किट आपके एड्रेस पर जाता है, जिसमें आपका चेकबुक, एटीएम कार्ड सब कुछ वहाँ पे आपको किट के अंदर मिल जाता है और आप अपने अकाउंट को बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हो। अब देखो बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन होगा कि उनका पासबुक कहाँ पे मिलेगा, तो मैं क्लियर कर दूं, यहाँ पे पासबुक के लिए तो आपको ब्रांच जाना होगा। अगर आपको पासबुक चाहिए तो आप ब्रांच जा सकते हो। मुझे नहीं लगता आज के टाइम में किसी को पासबुक की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि आजकल बैंक स्टेटमेंट से ही सारा काम चल जाता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद है कि हमारा एफर्ट आपको बहुत ही पसंद आया होगा और IDBI Bank में आप कैसे अकाउंट खोल सकते हो, कंप्लीट जो स्टेप्स है वो हमने आपको यहाँ पे बता दिया है। इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, take care, have a good.